तो हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है प्राथमिक चिकित्सा। ठीक है, प्राथमिक चिकित्सा उसके पहले के जो वीडियोस थे अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मेरे पुराने वीडियोस देख लें। ठीक है, हम बिल्कुल कंटिन्यूसली कवर कर रहे हैं टॉपिक, एक एक पॉइंट को कवर कर रहे हैं, एक एक चीज़ को कवर कर रहे हैं। ठीक है, और मेरे से जितना हो पा रहा है मैं बिल्कुल उतना डिटेल में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए चीज़ें। ठीक है, रियल लाइफ से जुड़े हुए एग्जाम्पल मैं देता हूँ। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ वो आपको समझ में आ रहे होंगे वीडियोस। अगर ना भी आए समझ में तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बता सकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कुछ अलग तरीका अपनाने की जिससे कि आपको समझ आए। ठीक है, वैसे तो बेसिकली समझ आ ही रहा होगा क्योंकि रियल लाइफ से बड़े एग्जाम्पल कोई नहीं होते। ठीक है, तो इसी के चलते हम आगे बढ़ते हैं बिना बिना वक्त गवाए। तो हमारा आज का टॉपिक है प्राथमिक चिकित्सा। ठीक है, प्राथमिक चिकित्सा क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो सिंपल सी भाषा में मैं आपको बता दूं कि प्राथमिक चिकित्सा क्या होती है, तो मैं शॉर्टली बता देता हूं आपको। ठीक है, वीडियो में वरना काफ़ी लंबी हो जाएगी वीडियो, तो देखने में ना मन नहीं लगता है। तो प्राथमिक चिकित्सा क्या होती है, हमें सिंपल सी एक चीज़ याद रखनी है। प्राथमिक चिकित्सा वह चिकित्सा होती है जो हमें पहले व्यक्ति द्वारा दी गई कोई भी ट्रीटमेंट, मतलब जैसे हम दुर्घटनाग्रस्त हो गए हैं, कोई जैसे वर्कशॉप में हम काम कर रहे हैं तो हमें कोई चोट लग गई है किसी वजह से, कोई दुर्घटना से, ठीक है, कोई भी छोटी मोटी चोट या बड़ी चोट लग गई है, तो जो हमें पहला व्यक्ति सहायता करने आता है, मतलब जो हमारी सहायता करता है, हमें उठाता है और उठा के कहीं और दूसरे स्थान पर शिफ्ट करके हमारी मलहम पट्टी करता है। ठीक है, तो जो वो पहला ट्रीटमेंट होता है उसी को हम प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। ठीक है, अब प्राथमिक चिकित्सा कौन दे सकता है, कौन नहीं, ये भी कोई पॉइंट उठता है एक। तो प्राथमिक चिकित्सा कोई भी दे सकता है, चाहे वो हमारे सुपरवाइज़र हो, कोई भी पहला व्यक्ति जो होगा उसके द्वारा दी गई ट्रीटमेंट को हम प्राथमिक चिकित्सा बोलते हैं। ठीक है, <clears throat> क्या है कि इतनी जल्दी हमारे पास डॉक्टरी सहायता उपस्थित नहीं हो, हो मतलब नहीं हो पाती है। ठीक है, तो हम नॉर्मली जो करते हैं तो उसको प्राथमिक चिकित्सा ही बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें भी आप परिचय पढ़ लीजिएगा, परिचय में भी सेम ही कुछ लिखा हुआ, थोड़ा बहुत अलग चीज़ें भी लिखी होंगी, तो आप उसको पढ़ लीजिएगा। वैसे तो मैंने मेन पॉइंट जो मेरे को याद है वो मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, तो हम बिना वक्त गवाए आगे चलते हैं। आगे क्या है, तो आगे हमारा स्टार्ट होता है सेकंड चैप्टर, जो कि है माप और माप लेने वाले औजार। ठीक है, तो माप और माप लेने वाले औजार, measurement एंड मेजरिंग टूल्स। ठीक है, तो आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, माप और माप लेने वाले औजार, मतलब मेजरमेंट भी है और मेजरमेंट को करने वाले औजार भी हमें पढ़ने हैं। ठीक है, तो पहले माप तो आप जानते ही होंगे, किसी भी चीज़ का जो मेजरमेंट करते हैं ना, माप लेते हैं, उसी को माप बोलते हैं। और माप लेने वाले औजार कौन होते हैं, तो इसके बारे में जैसे हमारा स्टील रूल हो गया, ठीक है, और फीता हो गया, इंची टेप हो गया, ठीक है, सूक्ष्ममापी यंत्र हो गए, जैसे कि सूक्ष्ममापी यंत्र हमारा माइक्रोमीटर हो गया, वर्नियर कैलिपर हो गया, ठीक है। तो ये सभी हमारे टूल्स हो गए। तो इसके आगे इसके तो ये तो आप समझ ही गए होंगे माप और माप लेने वाले औजार, इसका मतलब क्या है। तो इसमें पहला पहली हेडिंग है हमारी मेजरमेंट, ठीक है, माप। तो माप क्या है, तो इसमें कार्य जैसे माप, जैसे हमें कोई भी जॉब दे दिया बनाने के लिए, तो बिना माप के हम कोई जॉब तैयार नहीं कर सकते। उसके उसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले क्या लेना पड़ता है, माप लेना पड़ता है, मेजरमेंट करना पड़ता है कि जो ड्राइंग के अनुसार हमें जो जॉब बनाना है तो हमें किस साइज में बनाना है। तो उसी के लिए हमें सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मेजरमेंट करना, ठीक है। <clears throat> अगर हमारा मेजरमेंट गलत होगा तो हमारा जॉब भी गलत बन जाएगा, और मेजरमेंट अगर हम ठीक तरीके से करेंगे तो हमारा जॉब भी एक्यूरेट बनेगा एकदम। तो मेजरमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या है। तो इसमें लिखा है, कार्यशाला में कार्य करते समय जॉब जॉब या कार की माप जानना अति आवश्यक है, ठीक है, जिससे कारीगर अपनी कार्य कुशलता के अनुसार सही औजारों का प्रयोग करके जॉब को सही साइज और आकार में बनाते हैं। देखिए मैंने बोला था ना कि जब तक मे, जो मेजरमेंट नहीं करेंगे तो सही साइज और सही आकार में हमारा जॉब नहीं बन पाएगा, अन्यथा मतलब उल्टा सीधा बन जाएगा, ठीक है, गलत बन जाएगा, फेल हो जाएगा हमारा जॉब, एक्सेप्ट नहीं होगा, कस्टमर लेगा नहीं, ठीक है। तो यही सबसे पहली मेन चीज़ है मेजरमेंट, ठीक है। तो उस कंपोनेंट के साइज को किसी स्टैंडर्ड यूनिट में निर्धारित करने को मेजरमेंट कहते हैं। ये जो लाइन है आपकी, ये माप की डेफिनेशन, आप जैसे बोल सकते हैं कि कोई आपसे पूछ ले कि माप क्या है, तो आप बोल सकते हैं कंपोनेंट के साइज को किसी स्टैंडर्ड यूनिट में निर्धारित करने को मेजरमेंट कहते हैं। ये एक लाइन बोलने से माप की डेफिनेशन यहीं खत्म हो जाती है, ठीक है। कंपोनेंट की माप लेने वाले टूल्स को मेजरिंग टूल कहते हैं। मतलब किसी भी कंपोनेंट है, कोई जॉब है, उसकी माप लेने को मेजरिंग टूल बोलते हैं। जो माप कौन लेता है, माप कोई टूल्स ही लेंगे ना, मतलब मेजरमेंट और टूल्स तो वैसे कि बोल सकते हैं हम वैसे टूल्स, ठीक है। तो इंची टेप एक तरह से हम टूल्स बोल रहा है ये, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो टूल्स उन्हें बोला जाता है कि जो औजार होते हैं कटिंग वगैरह करने वाले, लेकिन ठीक है, ठीक है। तो आप माप समझ गए होंगे माप क्या है, ठीक है। अब माप में भी प्रकार होते हैं कि माप के भी टाइप्स होते हैं, माप कितने प्रकार के होते हैं। तो पहला मैं आपको बता दूं, एक होता है रेखीय माप, कोणीय माप, त्रिज्यीय माप, ठीक है। तो ये तीन तो मेरे को याद है, और एक और होता है शायद वो उसका शायद वो प्लेन सरफेस वाला होता है ना, प्लेन सरफेस मेजरमेंट, हाँ प्लेन सरफेस मेजरमेंट ही होता है, ठीक है। तो ये हमारे चार टाइप के माप होते हैं। तो रेखीय माप क्या होता है, जैसे कि लीनियर मेजरमेंट, अगर इंग्लिश वाले बच्चे हैं तो linear measurement, angular measurement, radial measurement, ठीक है, और प्लेन सरफेस मेजरमेंट, ये चार प्रकार के माप होते हैं। तो रेखीय माप क्या होता है, रेखीय माप मतलब सीधी सीधी नापी गई दूरी, मतलब जैसे मैं इधर थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, जैसे कोई ये दूरी है बिल्कुल, ठीक है, ये दूरी है, इसको बिल्कुल हम सीधा मापें, बिल्कुल सीधा, ठीक है। तो ये हमारी कौन सी माप होगी, रेखीय माप हो गई, ठीक है।
इसको हम ले किससे सकते हैं, इसको हम स्टील रूल से ले सकते हैं, वर्नियर कैलिपर से ले सकते हैं, ठीक है। तो इससे हम रेखीय माप ले सकते हैं। दूसरी हमारी आती है कोणीय माप। तो कोणीय माप आप जानते होंगे, एंगुलर जैसे बोलते हैं, ठीक है। तो कोणीय माप आप जानते होंगे, कोण, स्कूल, स्कूल में भी हम कोण वगैरह जो हमारे, जैसे कि आपको कोण की डेफिनेशन भी पता होगी कि दो रेखाएँ जब एक दूसरे को क्रॉस करती हैं तो एक कोण का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये हमारा देखिए, मैंने इधर दो रेखाएँ क्रॉस की तो इधर कोण बन रहा है, इधर भी एक कोण बन रहा है, ठीक है, इधर भी एक कोण बन रहा है, ठीक है, ये भी एक कोण बन रहा है, तो ये कोण बन रहे हैं, ठीक है। तो इनकी मेजरमेंट हमें करनी है तो हम किससे करेंगे, इनकी मेजरमेंट तो हम नॉर्मली बेसिक वैसे तो चांदा से कर लेते थे, ठीक है, प्रोटेक्टर जैसे बोलते हैं। लेकिन हम जॉब में, जो हम वर्कशॉप में काम करेंगे तो हमें काफ़ी सारे टूल्स मिलेंगे, जैसे कि वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर हो गया, साइन बार हो गया, ठीक है। इन चीज़ों से हम ये एंगुलर माप जो है वो ले सकते हैं। उसके बाद आती है हमारी त्रिज्या माप, रेडियल माप जिसे हम बोलते हैं रेडियल मेजरमेंट। तो रेडियल मेजरमेंट क्या होती है, जो रेडियल से ही हमें समझ में आ रहा है कि घुमाव वाली माप है कोई ये, ठीक है। त्रिज्या इसने बोला ना, तो त्रिज्या, त्रिज्या बोला। अब त्रिज्या आप जानते होंगे त्रिज्या क्या होती है, जैसे कि ये के, ये हमारा पूरा सर्किल है, इसमें ये केंद्र है, तो केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। तो वही ये बोला है त्रिज्या माप, मतलब कोई त्रिज्या रेडियस में है, ये, ये माप है हमारी मान की, तो इसको हमें लेना है तो हम इसको कैसे लेंगे, रेडियस में ही लेंगे, ठीक है। अब रेडियस से हमें एक चीज़ तुरंत ही याद आ जाएगा कि रेडियस क्या, रेडियस मतलब एक रेडियस गेज होता है, ठीक है, उसकी सहायता से हम ये रेडियस माप ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आती है समतल सतह की माप या प्लेन सरफेस मेजरमेंट। ये आप, इसकी डेफिनेशन मेरे को याद नहीं है, ठीक है, तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसकी एग्जैक्ट तो डेफिनेशन बिल्कुल प्रॉपर तो नहीं पता मेरे को, लेकिन इस सतह की हम जो चेकिंग करते हैं वो हम चेकिंग किससे करते हैं, सरफेस जो इसमें बोल रहा है समतल सतह की माप, ठीक है। तो किससे करते हैं, तो ये करते हैं हम सम, जैसे कि सर पे हमारी समतल सतह है तो ये हम किससे चेक करेंगे, सरफेस गेज से, ठीक है। और अगर चेकिंग की बात आ जाए कि समतल सतह की चेकिंग किससे करते हैं, तो चेकिंग करेंगे हम डायल टेस्ट इंडिकेटर से, ठीक है। इन दोनों चीज़ों से हम इसकी अगर माप और चेकिंग दोनों चीज़ अलग-अलग हैं, यहाँ अगर माप पूछेगा तो हम सरफेस गेज बोलेंगे और अगर चेकिंग बोलेगा कि तो डायल टेस्ट इंडिकेटर बोलेंगे, ठीक है। तो चेकिंग और मापना, माप, चेक और माप दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो इसके चलते आपको ये समझ में आ गया हो। अब ये थोड़ी सी चीज़ें हैं, सिस्टम इंटरनेशनल एसआई अनुसार लंबाई की बेस यूनिट मीटर, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक मीटर में एक हज़ार एम एम होते हैं, एक सेंटीमीटर में दस, दस, दस एम एम होते हैं, एक एम एम में एक हज़ार माइक्रोन होगा ये इधर माइक्रोन, इसमें एक एम एम में एक हज़ार माइक्रोन होते हैं, ठीक है, और एक माइक्रोन में point zero zero one M M. तो ये आपको कहाँ से पता चलेगा, ये जब आप यूनिट कन्वर्जन में आपको लेके आऊँगा, ठीक है, तो यूनिट कन्वर्जन में आपको पता चल जाएगा कि ये हम कैसे आ रहे हैं, कैसे कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है, किसमें क्या होता है। जैसे कि एक गज में तीन फुट, एक इंच में, ठीक है, का चौ एक इंच का बत्तीसवां और चौंसठवां भाग, आठ सोलह बत्तीस ऐसे करके होता है, ठीक है, एक फुट में बारह इंच, ठीक है, ये सब आपको यूनिट कन्वर्जन में पता चलेगा। अब हम <clears throat> वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा तो आगे बढ़ते हैं। लंबाई की मानक इकाइयाँ, ठीक है, तो यूनिट क्या होती है लंबाई की मानक इकाइयाँ, जैसे कि एक होता है हमारा एम के एस, ठीक है, ठीक है, एक होता है F P S, F P S, ठीक है, एक होता है एम के एस, एक और एक होता है सी जी एस, सी जी एस। तो एक होता है एम के एस, एक होता है एफ पी एस, एक होता है सी जी एस। तो इसमें एम के एस का मतलब क्या है, metre kilogram second, F P S का मतलब क्या है, फुट पौंड सेकंड, और सी जी एस का मतलब क्या है, centimetre kilogram, sorry centimetre gram second, ठीक है। तो ये तीन हमारी होती है। अब इसमें बेस यूनिट पूछे तो एम के एस में क्या है, ठीक है, एम के एस में मतलब उसकी बेस यूनिट क्या है, तो मीटर है, और एफ पी एस में क्या है, फिट है, और सी जी एस में क्या है, सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसमें हमें यही याद करना है, यही ये बोल रहा है। तो कार्यशाला में किसी पद्धति थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। कार्यशाला में पद्धति में जॉब की माप लेने के लिए एक मानक इकाई स्टैंडर्ड यूनिट मान ली जाती है। इस मानक इकाई को आधार मानकर माप ली जाती है। विभिन्न पद्धतियों में माप की इकाइयाँ अलग अलग हैं। तो मैंने बताया ना अलग अलग हैं, इसमें ये, इसमें मीटर है, इसमें फिट है, इसमें इसमें सेंटीमीटर है, ठीक है, अलग अलग हैं। जैसे कि एफ पी एस पद्धति में लंबाई की माप की मानक इकाई फुट है, सी जी एस पद्धति में सेंटीमीटर है, और एम के एस पद्धति में मीटर है। ये मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है। अब इसको ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसको आगे बढ़ते हैं, मानक मीटर। तो इसमें क्या है मानक मीटर, मतलब इसको डायरेक्टली हमें याद करना है कि हमारी एक जो फ्रांस की राजधानी पेरिस है उसमें एक प्लेटिनम की रॉड रखी हुई है, ठीक है, वो रॉड एक्यूरेट साइज में फिक्स है, जीरो डिग्री सी तापमान पर रखी गई है, ठीक है। उसी के अनुसार ही जो हमारे जो मेजरमेंट है उसी के अनुसार हर देश का अलग अलग एक मानक मीटर होता है, ठीक है। तो हमारा मानक मीटर फ्रांस की राजधानी पेरिस में रखा हुआ है, ठीक है। तो उसके हिसाब से ही, उसके अनुसार ही जो हमारे मेजरमेंट वाले टूल्स जो बने हैं इसी के अनुसार बने हैं। फ्रांस की राजधानी पेरिस में रखी हुई रॉड के अनुसार ही सारे हमारे मेजरिंग टूल बने हुए हैं, ठीक है। तो हमें ये याद ये याद रखने वाली चीज़ है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। अब आते हैं माप लेने की विधियाँ। तो माप लेने की विधियाँ क्या होती हैं, तो इसको हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। इसमें क्या है, एक है प्रत्यक्ष माप, एक है अप्रत्यक्ष माप, ठीक है, और एक और माप होता है तुलनात्मक माप, ठीक है। तो इसमें मैंने दो ही मेंशन किए हैं, तीसरा मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, अपनी बुक में दोनों ही हैं। तो इसमें क्या है, प्रत्यक्ष माप क्या है, मैं थोड़ा सा प्रत्यक्ष माप आपको बता देता हूँ। प्रत्यक्ष माप वो माप है मतलब जैसे कि डायरेक्ट हमें पता चल जाए, जैसे हमने कोई चीज़ मापी, हमारे पास स्टील रूल है, ठीक है, या हमारे पास इंची टेप है, तो जैसे कि किसी ने हमसे बोल दिया ये बुक का साइज बताओ कितना है, ये बुक का साइज बताओ कितना है, कोई हमारे पास बुक है तो <clears throat> मैं इधर बना देता हूँ थोड़ा सा, जैसे कोई हमारे पास ये जॉब है, अब हमने डायरेक्टली किसी ने हमसे पूछ लिया कि इसका साइज़ बताओ क्या है, तो हम डायरेक्टली इधर या तो इंची टेप उठाएंगे, इधर से इधर तक की दूरी को डायरेक्ट ही माप लेंगे, ठीक है। इंची टेप से हमें डायरेक्ट ही पता चल जाएगा कि ये कितना है। जैसे कि मान के चलो ये पच्चीस एम एम है, ठीक है, ये हमारा है पच्चीस एम एम, तो हम डायरेक्ट बोल देंगे पच्चीस एम एम है। तो ये कौन सा माप हो गया, डायरेक्ट, क्योंकि हमें इंची टेप ने डायरेक्ट ही बता दिया, उसके ऊपर जो ग्रेजुएशन है उसने हमें डायरेक्ट ही बता दिया कि ये पच्चीस एम एम का वर्क पीस है, ठीक है। <clears throat> अब आते हैं इनडायरेक्ट मेजरमेंट। इनडायरेक्ट मेजरमेंट क्या होता है, इससे हमें समझ में आ रहा होगा इनडायरेक्ट मतलब हम कोई डायरेक्ट नहीं ले रहे हैं, इनडायरेक्ट ले रहे हैं। तो इनडायरेक्ट मेजरमेंट जैसे कि अभी हमने यहाँ इसी जगह सेम इसको ही ले लो, इसी जगह हमने सेम इंची टेप लगाया था, अब इसी जगह हम सेम जैसे कि एक धागा ले लो, ठीक है, एक धागे धागा ले लो, धागे को इधर से लगाओ इधर तक, ठीक है, सीधी दूरी बिल्कुल धागे को, और यहीं से धागा इतना हमने माप लिया, यहीं से धागा कट कर दो किसी चीज़ से, यहीं से कट कर दो, और इसको ले जाके हम स्टील रूल पे ले जाके या इंची टेप पे ले जाके इसको धागे को मापें, तो हमें पता चल जाएगा हमारा वर्क पीस कितना लंबा है, इस धागे के जितना लंबा है। तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे वर्क पीस का साइज क्या है, पच्चीस एम एम है, क्योंकि धा, धागे से हम मापेंगे तो भी पच्चीस एम एम तक ही धागा इतना ही लंबा लंबा होगा, हमने काट दिया वर्क पीस के साइज के हिसाब से तो वो भी पच्चीस एम एम ही बताएगा, और प्रत्यक्ष माप तो हमें डायरेक्ट ही इंची टेप बता देगा। तो ये दोनों हो गए हमारे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष में अंतर। अब एक आता है तुलनात्मक माप। तुलनात्मक माप क्या होता है, ठीक है, तो तुलनात्मक माप वो होता है कि एक दूसरे से कंपेयर करना, तुलना करना, ठीक है। तो इस विधि में किसी जॉब को माप माप की जांच किसी मतलब हम मास्टर जॉब से तुलना करके करते हैं, मतलब तो उससे हमें अंदाज़ा पता चल जाता है, तुलना करके हमें पता चल जाता है, तो उसको बोलते हैं हम तुलनात्मक माप, ठीक है। इसके बाद क्या है, इसके बाद बस इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। आगे मैं लेके आऊँगा इसके आगे का है जो भी हमारी बुक में होगा, ठीक है, जैसे कि कौड़ी माप या बेसिक में बिल्कुल डिटेल्स में आपको लेके आऊँगा। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ठीक है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो मैं ये वीडियो आपके लिए कंटिन्यू लाता रहूँगा, ठीक है। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, अगर नहीं आया तो डिसलाइक भी कीजिए, ठीक है। और वीडियो देखने के लिए देखने के लिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को शेयर भी करें। Thank you so much.